नमस्कार दोस्तों, जो भी स्टूडेंट Social Science की इन क्लासेस को बाय करना चाहे आप इसे केवल ट्वेंटी सिक्स रुपीज़ में बाय कर सकते हैं। इसे आप Vijay Academy Indore का ऐप download करके परचेस कर सकते हैं। चलिए बात करते हैं आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे भूगोल के महत्वपूर्ण टॉपिक्स पर। इससे पहले हमने बात की थी संविधान के, संविधान से पहले हमने इतिहास के भी इम्पोर्टेंट टॉपिक्स देख लिए थे। तो आज हम भूगोल के, जियोग्राफी के इम्पोर्टेंट टॉपिक्स देखेंगे कि कौन-कौन से ऐसे टॉपिक्स हैं जो आपको जियोग्राफी में अच्छी तरह से तैयार करके जाना है। तो सौरमंडल, सौरमंडल अगेन इम्पोर्टेंट टॉपिक है आपका। इसमें आपको इसका मैंने नोट्स भी दिया है आपको, अक्षांश और देशांतर रेखा है सौरमंडल, इस पर आपको पूरा एक नोट्स दिया गया है। देखिए यहाँ से जो क्वेश्चंस आने के काफ़ी ज़्यादा चांसेस रहते हैं सौरमंडल से, क्योंकि इसमें नंबर ऑफ क्वेश्चंस बनते हैं, काफ़ी सारे क्वेश्चंस बनते हैं इसमें। ग्रहों की संख्या कितने हैं, कौन से आंतरिक ग्रह हैं, किसे पार्थिव ग्रह कहा जाता है, क्षुद्र ग्रह कहाँ पाए जाते हैं, कौन सा सबसे छोटा ग्रह है, कौन सा सबसे बड़ा ग्रह है, इस तरह से क्वेश्चन सौरमंडल से पूछे जाते हैं और काफ़ी सारे यहाँ पर क्वेश्चंस बनते हैं। तो आपको ये जो सौरमंडल है, अक्षांश और देशांतर रेखा है, इन्हें अच्छे से तैयार करके जाना है क्योंकि मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक है। फिर बात कर लेते हैं ज्वालामुखी, भूकंप और वायुमंडल पे। तो आपको इन्हें भी अच्छे से तैयार करना है क्योंकि ज्वालामुखी, भूकंप और वायुमंडल यहाँ से क्वेश्चंस आते हैं। ठीक है, अब बात कर लेते हैं विश्व की प्रमुख धाराएं। तो ये विश्व में कहाँ कहाँ कौन सी धाराएं प्रवाहित होती हैं ये आपको अच्छे से पता होना चाहिए। धारा का नाम याद रखना है, कहाँ पर कौन सी धाराएं चलती हैं ये आपको देखना है। ज्वार भाटा, किन कारणों से ज्वार भाटा आता है तो ये आपको पता होना चाहिए। साथ ही साथ प्रमुख महासागर, विश्व में कितने टोटल महासागर हैं, कहाँ पर कौन सा महासागर पाया जाता है ये आपको पता होना चाहिए। कौन सा सबसे बड़ा महासागर है, कौन से सबसे सबसे छोटा महासागर है, इस तरह के क्वेश्चंस यहाँ से पूछे जाते हैं। इसे मोस्ट इंपोर्टेंट मार्क कर लेना। भारत स्थिति, विस्तार और भौतिक संरचना, इससे वेरी इंपॉर्टेंट मार्क करना। अब भारत स्थिति विस्तार की जब हम बात करते हैं तो भारत स्थिति विस्तार में किस तरह के क्वेश्चंस आते हैं इस पर हम बात करते हैं। तो देखिए जो भारत स्थिति विस्तार है, यहाँ पर सबसे पहले तो आपको भारत की पूरी जानकारी होनी चाहिए। भारत का अक्षांश, भारत का देशांतर कितना है ये पता होना चाहिए आपको। भारत में कुल कितने राज्य हैं, कितने केंद्र शासित प्रदेश हैं, किसकी कौन सी राजधानी है, ये जानकारी आपको पता होना चाहिए। भारत के तटीय जिले कितने हैं, किस राज्य के साथ सबसे बड़ी सीमा लगती है, सबसे बड़ी सीमा किस राज्य के साथ लगती है, सबसे छोटी सीमा किस राज्य के साथ लगती है। साथ ही साथ यहाँ पर आपको बांग्लादेश, के साथ कौन से राज्य लगते हैं, पाकिस्तान के साथ कौन से भारत के राज्य राज्यों की सीमा छूती है, अफगानिस्तान के साथ, नेपाल के साथ, चीन के साथ, श्रीलंका के साथ। इस तरह के यहाँ से क्वेश्चंस आपसे पूछे जाते हैं कि बांग्लादेश के साथ भारत के किन किन राज्यों की सीमा लगती है। तो वो आपको जो छः से सात स्टेट राज्य दूसरे कंट्रीज हैं वो आपको याद होना चाहिए। इसमें आपका पाकिस्तान, अफगानिस्तान, नेपाल, भूटान, बांग्लादेश, म्यांमार, श्रीलंका, ये वे वे कंट्री हैं जिसके साथ भारत के राज्य लगते हैं। तो कौन-कौन से राज्य इनके साथ लगते हैं ये आपको अच्छे से पता होना चाहिए। फिर बात कर लेते हैं भौतिक संरचना, ये आपको बहुत अच्छे से टॉपिक तैयार होना चाहिए। भौतिक संरचना पे भी काफ़ी क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। तो ये दोनों टॉपिक मोस्ट इंपॉर्टेंट है और इससे क्वेश्चन जरूर आता है, ठीक है। तो अच्छे से तैयार करके जाना। फिर बात कर लेते हैं जलवायु, मृदा, खनिज, प्रमुख फसलें, जनसंख्या और उसका वितरण। तो देखिए इन टॉपिक्स में आपको भारत का भी देख के चले जाना और साथ ही साथ एमपी का भी देख लेना, क्योंकि कई बार एमपी से भी क्वेश्चंस पूछ लिए जाते हैं। तो ये वो टॉपिक्स हैं जहाँ पर सबसे ज़्यादा प्रश्न बन जाते हैं। एक जलवायु है, भारत में किस प्रकार की जलवायु पाई जाती है, मध्य प्रदेश में किस प्रकार की जलवायु पाई जाती है, ये इस तरह से आपको तैयार करना। छोटे-छोटे टॉपिक्स हैं, बड़ी आसानी से ये जितना भी आपको देखिए सिलेबस को बांटा गया, गया है, कैटेगराइज किया गया है, आप ये पूरा मतलब एक-एक टॉपिक आप आराम से एक-एक दिन में तैयार कर सकते हैं। जैसे सौरमंडल अक्षांश देशांतर रेखा है आपकी एक दिन में हो जाएगी, ज्वालामुखी, भूकंप और वायुमंडल आप एक दिन में कवर कर लेंगे। विश्व की प्रमुख धाराएं, ज्वार भाटा, प्रमुख महासागर एक दिन में हो जाएगा। भारत स्थिति विस्तार भौतिक संरचना एक दिन में आप इस टॉपिक को तैयार कर लेंगे। जलवायु, मृदा, खनिज, फसलें, जनसंख्या और उसका वितरण, ये सब आप एक एक दिन में आराम से तैयार कर लेंगे। हाँ, महाद्वीप को आप एक दिन में नहीं तैयार कर पाएंगे तो आपको महाद्वीप को एक, एक दिन में एक महाद्वीप करिए। जैसे एक दिन में एशिया तैयार कर लिया, अगले दिन अफ्रीका कर लिया, फिर उत्तरी अमेरिका करा, फिर दक्षिण अमेरिका करा, फिर अंटार्कटिका करा, फिर यूरोप और फिर ऑस्ट्रेलिया। तो मतलब इस, इस टॉपिक को क्या करना है आपको, एक एक, एक दिन में एक महाद्वीप करना है। जैसे आज एशिया कर लिया, कल फिर आप अफ्रीका को तैयार कर लिया और एशिया को रिवाइज कर लिया, फिर तीसरे दिन आपने उत्तरी अमेरिका तैयार करा, एशिया अफ्रीका दोनों को रिवाइज कर लिया, फिर दक्षिण अमेरिका को पढ़ा, एशिया अफ्रीका उत्तरी अमेरिका को आपने रिवाइज कर लिया। मतलब आगे पढ़ते जाना है, पीछे का रिवाइज भी करते चलना है। फिर बात करते हैं पर्यावरण प्रदूषण, किन कारणों से प्रदूषण हो रहा है, ऐसे कौन-कौन से उपाय हम अपना करके इन प्रदूषण को कम कर सकते हैं। साथ ही साथ पर्यावरण के संरक्षण के लिए कौन-कौन से समझौते किए गए हैं ये भी आप तैयार करके जाना कि कौन-कौन से समझौते हुए हैं, और सम्मेलन जैसे पृथ्वी सम्मेलन कब हुआ, क्योटो प्रोटोकॉल क्या है।
ठीक है, पेरिस समझौता क्या है। तो ये वो चीज़ें हैं जो पर्यावरण के संबंध में आपसे पूछी जाती है, तो इसलिए इन्हें जरूर देख के जाना। फिर आपदा प्रबंधन, तो आपदा प्रबंधन का अधिनियम क्या है ये आपको पता होना चाहिए। आपदा क्या होती है, प्राकृतिक आपदाएं क्या होती हैं ये आपको पता होना चाहिए। कृत्रिम आपदाएं क्या होती हैं, आपदा प्रबंधन के लिए जो प्राधिकरण बनाए गए हैं तो उन प्राधिकरण किस तरह से कार्य करते हैं, किस तरह से उनका गठन होता है, कहाँ पर इन प्राधिकरण का मुख्यालय है, इस तरह से क्वेश्चंस आपसे पूछे जाते हैं। तो इस तरह से आप ये टॉपिक्स उन सारे तैयार करेंगे। अब बात कर लेते हैं अगेन इस पे, ये जलवायु वाला टॉपिक था, मृदा वाला टॉपिक था, इस पे हमने बात नहीं की। तो देखिए जैसे जलवायु है तो भारत और मध्य प्रदेश की जलवायु देख लेना, किस क्षेत्र में कौन सी जलवायु पाई जाती है ये देख लेना। वहीं बात करते हैं फिर मृदा पर, तो ये जो आपकी मृदा है ये भारत में किन किन क्षेत्रों में कौन सी मृदा पाई जाती है, सिमिलर मध्य प्रदेश में किस प्रकार की मृदा पाई जाती है, मध्य भारत के पठार में कौन सी मृदा पाई जाती है, इस तरह से क्वेश्चन पूछ लिए जाते हैं। मालवा के पठार में कौन सी मृदा पाई जाती है, तो वो केवल आपको बस नाम नाम याद करना है कि कहाँ पर लाल और पीली मृदा पाई जाती है, कहाँ पर काली मृदा पाई जाती है मध्य प्रदेश में, कहाँ पर गहरी काली मृदा पाई जाती है, और आपका ये जो टॉपिक है तैयार हो जाएगा। साथ ही साथ मृदा में ये भी आप तैयार कर लेना, एक क्वेश्चन पूछ लेते हैं कि रेगुड़ किस मृदा का नाम है, ये डायरेक्ट क्वेश्चन पूछ लेते हैं, रेगुड़ किस मृदा को जाना जाता है, तो ये रेगुड़ काली मृदा का नाम है। किसके लिए काम आती है मुख्य रूप से, तो कपास के लिए। तो ये ये वो क्वेश्चन है जो पूछ लिए जाते हैं कि काली मृदा किसके लिए उपयुक्त होती है, तो कपास के लिए बहुत उपयुक्त होती है। रेगुड़ किस मृदा का नाम है, तो काली मृदा का नाम है। तो आपको मृदा में भी एक छोटा सा टॉपिक है, भारत और मध्य प्रदेश को तैयार कर लेना। फिर बात कर लेते हैं, जब आप मृदा तैयार करो ना, ये मृदा टॉपिक, तो भारत के में कहाँ पर कौन सी मृदा पाई जाती है, मध्य प्रदेश में कहाँ पर कौन सी मृदा पाई जाती है, तो इन्हीं के साथ ये मृदा जहाँ पर जो सी पाई जाती है इसी के साथ कनेक्ट करके आप फसलें पढ़ लेना, तो आपको पता चल जाएगा कि काली मृदा में कौन सी फसलें बोई जाती हैं, जलोढ़ मृदा में कौन सी, लाल पीली में कौन सी, ठीक है, ये भी आपको समझ में आ जाएगा फसलों में। फिर फसलों में वो इस तरह से क्वेश्चन नहीं पूछते हैं, फसलों में भी दो टाइप से क्वेश्चन पूछते हैं कि रबी की फसल कौन सी होती है, तो आपको रबी की फसल पता होना चाहिए। खरीफ की फसलें कौन सी हैं, तो आपको खरीफ की फसलें पता होना चाहिए। तो रबी और खरीफ की फसलें पता हो। फिर साथ ही साथ यहाँ पर फसलों पर एक और क्वेश्चन आपसे पूछ लिया जाता है कि चावल उत्पादक, मतलब चावल का सबसे ज़्यादा उत्पादन करने वाला राज्य कौन सा है, गेहूं का सबसे ज़्यादा उत्पादन करने वाला राज्य कौन सा है, आलू का सबसे ज़्यादा उत्पादन करने वाला राज्य कौन सा है, गन्ने का सबसे ज़्यादा उत्पादन करने वाला राज्य कौन सा है।
तो ये भी बातें आपको इसी फसल वाले टॉपिक में तैयार कर लेना है। तो मृदा को आप तैयार करना, मृदा से ही लिंकेज करके आप फसल को तैयार करना। फसलों में आप रबी की, खरीफ की फसलें कब बोई जाती है, कब काटी जाती है, कौन कौन सी फसलें रबी की फसलें होती हैं, कौन सी फसलें खरीफ की फसलें होती हैं, ये जानकारी आपको सारी होनी चाहिए। साथ ही साथ ये भी पता हो कि किस फसल के उत्पादन में कौन सा राज्य प्रथम है, जैसे जूट के उत्पादन में कौन है, गेहूं के, चावल के, आलू के, गन्ने के, तो ये मेनली पूछे जाते हैं, कपास के, तो ये आपको जानकारी होनी चाहिए। फिर आप इसी से आपका एक और टॉपिक दिया हुआ है मृदा पढ़ना, मृदा का मृदा फसलें पढ़ लेना। फिर एक पढ़ लेना मृदा संरक्षण, ये भी आपको सिलेबस में दिया हुआ है, तो मृदा संरक्षण भी देख लेना इसी के साथ पूरा लिंक करके। मृदा संरक्षण क्या होता है, किस तरह से मृदा संरक्षण किया जा सकता है। तो इसी में जब मृदा मृदा पढ़ रहे हो, फसलें पढ़ रहे हो, मृदा संरक्षण पढ़ रहे हो आप, इसमें एक और आप पढ़ के जाना कि मृदा स्वास्थ्य कार्ड योजना क्या है और किस डेट को ये चालू की गई थी, डेट याद करके जा, चले जाना। डायरेक्ट क्वेश्चन आ सकता है कि मृदा स्वास्थ्य कार्ड योजना कब प्रारंभ की गई थी, तो आपको डेट पता होना चाहिए। साथ ही साथ किस उद्देश्य से ये चालू की गई थी, बस इतना ही छोटा सा मतलब दो काम है कि कब स्टार्ट हुई और क्या उद्देश्य था, बस वो तैयार हो जाएगा। तो ये पढ़ के जाना। फिर बात कर लेते हैं आपका खनिज पर। तो खनिज भी अगेन इंपॉर्टेंट टॉपिक है। भारत में कौन से खनिज पाए जाते हैं, मध्य प्रदेश में कौन से खनिज पाए, पाए जाते हैं, ये आपको पता होना चाहिए। जैसे सोना कहाँ पर पाया जाता है, चांदी कहाँ पाई जाती है, हीरा कहाँ पर पाया जाता है, ये आप तैयार कर लेना। फिर मैग्नीज, लोहा, कोयला, ठीक है, तो ये भी आप तैयार करके जाना। फिर इसी इसी के अंदर ये भी आ जाता है कि कौन प्रथम राज्य है, फर्स्ट कौन है, फर्स्ट कौन सा राज्य है सोना के उत्पादन में, हीरा उत्पादन में प्रथम राज्य कौन सा है। तो हीरे में जैसे मध्य प्रदेश है, मध्य प्रदेश में कहाँ पर हीरा उत्पादन सबसे ज़्यादा होता है, तो पन्ना में। तो इस तरह से आपको एक खनिज वाला पूरा टॉपिक तैयार करके जाना है कि मतलब एक तरफ तो आपको सोना, चांदी, हीरा इन्हें कर लेना है पूरा तैयार, साथ ही साथ ये कोयला कहाँ पर पाया जाता है, मैग्नीज कहाँ पर पाया जाता है, जिप्सम कहाँ पर पाया जाता है, ये आपको पता होना चाहिए। और ये भारत और मध्य प्रदेश दोनों के संदर्भ में आपको पता हो। फिर आपको ये भी पता होना चाहिए होना चाहिए कि किस खनिज के उत्पादन में कौन सा राज्य प्रथम है, तो ये भी आप पूरा तैयार करके जाना। फिर बात कर लेते हैं आपके अगले टॉपिक पर, जनसंख्या और उसका वितरण। तो ये टॉपिक अगेन मोस्ट इम्पोर्टेंट है, जनसंख्या एवं उसका वितरण भारत और मध्य प्रदेश के संबंध में। तो इसमें आपको देखिए जनसंख्या क्या होती है, कितनी अभी तक जनसंख्या गणना हो चुकी है, जनसंख्या गणना करने का काम कौन करता है, ठीक है, ये आपको पता होना चाहिए। जनसंख्या को कहाँ पर किस विषय के रूप में परिभाषित किया गया है, जनसंख्या की गणना को, जनसंख्या गणना करने का कौन कार्य करता है, जनसंख्या घनत्व क्या होता है, शिशु मृत्यु दर, मातृ मृत्यु दर क्या होती है, ये जरूर देख लेना। जनसंख्या में घनत्व क्या होता है, शिशु मृत्यु दर क्या होती है, मातृ मृत्यु दर क्या होती है, ये सारी बातें आप देख लेना। फिर भारत की जनसंख्या कितनी है, मध्य प्रदेश की जनसंख्या कितनी है।
ठीक है, साक्षरता का परसेंटेज क्या है, महिलाओं का संख्या का, कितनी है, उसका क्या प्रतिशत है, पुरुषों का क्या प्रतिशत है जनसंख्या में, फिर इसी में साक्षरता का क्या परसेंटेज है, कौन सा राज्य सबसे ज़्यादा सर्वाधिक साक्षर है, कहाँ पर साक्षरता कम से, बहुत कम पाई जाती है। तो इस तरह से आपको भारत के संदर्भ में तैयार करना है, कहाँ पर जनसंख्या का घनत्व सर्वाधिक है भारत में, किस राज्य में जनसंख्या का घनत्व सबसे कम है, कौन सा राज्य है जहाँ पर जनसंख्या में नकारात्मक वृद्धि हुई है, ये क्वेश्चन पूछ लेते हैं। तो इस तरह से आपको भारत के संदर्भ में पूरी जनसंख्या तैयार करना है। फिर मध्य प्रदेश में कौन सा ऐसा जिला है जहाँ पर सर्वाधिक लिंगानुपात पाया जाता है, मध्य प्रदेश के किस जिले में सर्वाधिक जनसंख्या पाई जाती है, मध्य प्रदेश के किस जिले में सर्वाधिक साक्षरता पाई जाती है। फिर इसी में कम भी आपको याद करना है कि कहाँ पर मध्य प्रदेश में सबसे कम लिंगानुपात है, कहाँ की साक्षरता सबसे कम है। तो इस तरह से आपको इस टॉपिक से क्वेश्चन तैयार करना है और ये इस टॉपिक से क्वेश्चन एग्जाम में आपको देखने को जरूर मिलेंगे, तो आप इसे तैयार करके जाना। तो इस तरह से जो भूगोल के आपके केवल आठ टॉपिक्स में यहाँ पर डिफाइन किया गया है सिलेबस को। और इसे आपने अगर अभी भी अगर आपने भूगोल नहीं तैयार करा हो, जैसे कल मैंने आपको संविधान के लिए भी यही बात की थी कि अगर आपने संविधान अभी तक नहीं भी पढ़ा हो तो आपके पास अभी दस दिन है, आप पूरा संविधान तैयार कर सकते हैं। सिमिलर अगर आपने अभी भूगोल भी नहीं पढ़ा हो तो यहाँ से भी आप इस भूगोल को भी तैयार कर सकते हैं। अगेन इजी पड़ता है और आप दस दिन में इसे भी बिल्कुल तैयार कर सकते हैं। थोड़ा आपको मेहनत करनी पड़ेगी पर हो जाएगा। तो अपने आप पे सेल्फ बिलीव रखें, खुद पर विश्वास रखें और तैयारी कंटिन्यूटी से करिए, हो जाएंगे ये टॉपिक्स। इसे बहुत ज़्यादा बड़े नहीं हैं या बहुत ज़्यादा ऐसे टेक्निकल भी नहीं है कि पढ़ने पे याद ही ना हो या समझ ही नहीं आए, नहीं, बहुत ही अच्छे टॉपिक्स हैं ये और इंटरेस्ट भी आएगा आपको पढ़ने में और काफ़ी कुछ अच्छा भी लगेगा और आपको पढ़ के भी समझ में आ जाएगा कि कौन-कौन से और क्वेश्चंस यहाँ से एग्जामिनर पूछ सकता है। तो ये आठ टॉपिक्स हैं, अगर आपने इन्हें तैयार कर लिया हो तो रिवाइज ज़रूर करके जाना और अगर अभी भी तैयार नहीं करा हो तो अभी भी आपके पास सफिशिएंट टाइम है, आप डेफिनेटली इन आठों टॉपिक्स को तैयार कर सकते हो। तो ये वीडियो में इतना ही था। अगर आपको वीडियो अच्छा लगे तो ज़रूर लाइक कर देना और अगर आपने चैनल सब्सक्राइब नहीं करा हो तो ज़रूर से सब्सक्राइब कर लेना, ताकि अगला वीडियो में एक और लाऊंगा जिसमें हम बात करेंगे कि अब आपके जो रिमेनिंग डेज हैं उसमें अब आपको क्या किस तरह से मतलब प्लानिंग करनी चाहिए और किस तरह से आपको तैयारी करना चाहिए। तो वो वीडियो भी मैं बस लेकर आऊँगा जल्द ही, तो आपको वो वीडियो भी मिल जाए, इसलिए बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करना ताकि आपके पास नोटिफिकेशन चला जाए। टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन नहीं करा हो तो ज़रूर ज्वाइन कर लेना ताकि आपको इन्फॉर्मेशन टाइमली मिलती रहे। साथ ही साथ Vijay Academy Indore का ऐप ज़रूर डाउनलोड करना, क्योंकि आपका बाईस अप्रैल।
2023 को आपका फुल लेंथ टेस्ट है। और ये कितने घंटे, इसमें कितने क्वेश्चन पूछे जाएंगे, डेढ़ सौ क्वेश्चन पूछे जाएंगे। और कितना टाइम का होगा ये टेस्ट आपका, ढाई घंटे का होगा। तो इसलिए ऐप डाउनलोड करके रख लीजिए। चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में, जिसमें हम बात करेंगे कि अब आपके पास रिमेनिंग डेज हैं तो आपको किस तरह से तैयारी करना है, क्या प्लानिंग रखना है, वो सब बातें हम नेक्स्ट वीडियो में करेंगे। तो इस वीडियो में बस इतना ही था। नमस्कार।